सो हेलो भाई लोग, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत बढ़िया होंगे एंड आगे भी बढ़िया रहे। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग अपने अवेरी के अंदर बहुत ही बड़ा चेंजेस करने वाले हैं, क्योंकि हम लोग एक दो नहीं बल्कि चार चार Separate Cage में बदलने वाले हैं एक अलमारी को। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। हमने बाहर का पूरा पेंट किया, अंदर आ चुके हैं और अंदर आने के बाद आप अंदर का नज़ारा देखें। अंदर इसके लिए मैंने ग्रीन पेंट लगाना अच्छा समझा, क्योंकि इससे पहले भी इसमें ग्रीन पेंट हुआ था। मतलब अगर ग्रीन पे ग्रीन चलेगा तो काफ़ी ज़्यादा वो चमक देगा, और अगर इसमें मैं ब्लैक चढ़ाता या कोई और कलर चढ़ाता तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा अंदर का पेंट जो है वो दिखता। तो अभी हम लोग को क्या करना है, पूरा पेंट हो चुका है, सिर्फ अभी हमको इसकी पट्टी जो है, इसकी बॉर्डर के पट्टी जो होती है उसको हमको ब्लैक पेंट से करना है पेंट। और अभी हम लोग पूरी तरीके से इसे भी पेंट कर चुके हैं ब्लैक, आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और काला पेंट रहेगा तो कुछ पता चलेगा कि यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक बॉर्डर है, और थंबनेल में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो यहाँ से आपने देखा कि मैंने पेंट किस तरीके से किया है। अंदर का जो साइड है अलमारी थी तो इसकी वजह से अंदर एक गड्ढा गैप मिला देखने को, कोई बात नहीं। और अंदर आने के बाद हमें यहाँ पे देखने को मिलता है कि कुछ टूल्स हैं जो कि आपको जाली लगाने के टाइम पे काम आएगा। और यहाँ पे था एक सेल्फी स्क्रू, एक नहीं बल्कि पंद्रह सोलह सेल्फी स्क्रू था, साथ ही साथ ही दस से ग्यारह इंच था। और उसी के साथ साथ एक हथौड़ी, साथ ही साथ एक ड्रिल, ड्रिल के साथ साथ उसके अंदर एक पाना भी लगा हुआ है। तो इस पाने को ले लेना है आपको, जितना बड़ा सेल्फ स्क्रू होगा उसी हिसाब से आपको पाने को ले लेना है। ये पाना मेरे को चालीस रुपये का पड़ा, आप अगर इससे छोटा पड़ा लेंगे तो शायद और भी ज़्यादा सस्ता पड़ सकता है। तो यहाँ से आपने पूरा इस तरीके से देखना। सामान लेने के बाद हमने जाली को फैलाया, जाली फैलाने के बाद गाइस इसे सीधा करना है, सीधा उल्टा में पटकना है और उल्टे से सीधा करना है। बिल्कुल सीधा रहेगा तो अच्छे से फिक्स होगा और कहीं ऊँचा नीचा नहीं रहेगा। और ऊंचा नीचा अगर रहता है तो काफ़ी ज़्यादा ख़राब लगता है मेरी। और अभी हम लोग इसे पूरी तरीके से सीधा किया और सीधा करने के बाद ये वाली प्लास्टिक जो है काफ़ी ज़्यादा दिक्कत कर रही है, क्योंकि इसकी रोशनी जो है वो इस Cage के अंदर आ नहीं रहा था। तो मैंने सोचा सेपरेट के ऊपर पूरी रोशनी आए पूरी तरीके से। अभी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा रोशनी आ चुकी है। और ये सारी चीज़ें करने के बाद जाली फिक्स करेंगे। जाली फिक्स करने के बाद हम लोग एक बल्ब यहाँ पर भी लगाएंगे। इसके साइड में आपको एक बल्ली दिख रही होगी, उसी बल्ली के ऊपर हम लोग एक होल्डर लगाएंगे जिस पे चलेगा बल्ब। और यहाँ से सेल्फ स्क्रू हम लोग इनको लगा देना है। और सेल्फ स्क्रू लगाने के बाद ड्रिल में, मतलब ड्रिल में तो हमने पहले से ही लगाया था, इसी को एक एक करके मैंने पूरा सेल्फ स्क्रू लगा देना है। तो सेल्फ स्क्रू आराम से आपको कसना है, जल्दी जल्दबाजी में नहीं, जैसे ही मतलब सेल्फ स्क्रू पूरा घुसे उसी तरीके से आपको छोड़ देना है ड्रिल को, वरना वो अपनी जगह बना लेगा और पूरी तरीके से ख़राब हो सकता है सेल्फ स्क्रू। और अगर एक बार एक जगह पे ख़राब भी हो गया तो कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है, दूसरी जगह पे लगेगी। मैंने एक, एक तरफ से जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे ही ये अंदर चला जाता है, इसके अंदर ऑलरेडी कवर होता है, जैसे ही अंदर जाता है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। और उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं हमने पूरी जाली को लगाया और जाली फिक्स करने के बाद सेल्फ स्क्रू भी लगाया। नीचे से हमें कट करना है, नीचे पहले आपको जाली लगाना है और पहले से आपको कट नहीं करना, वरना कभी-कभी होता है पुरानी अलमारी होती है तो कम ज़्यादा हो जाती है, तो पहले लगाना है, उसके बाद इसको काटना है। उसके बाद आपको इसे फिर से नीचे से सेल्फ स्क्रू लगाना है एंड फाइनली उसके बाद आपका बनेगा Separate Cage. तो जैसे ही आपको मैंने बताया कि जैसे ही ड्रिल अंदर चली जाए वैसे ही आपको छोड़ देना है। उसी उसी पे आपको अगर घुमाते रहेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा फ्री हो जाएगा और वो नाचने लगेगा। तो फाइनली गाइस ये पूरी तरीके से बन के तैयार हो चुका है और अभी बस बारी आती है हमें अपना दरवाज़ा बनाने की। और दरवाज़ा एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप जितनी टाइम देंगे उतना ही प्यारा आपका दरवाज़ा तैयार होगा और हर चीज़ के दरवाज़े में आपको टाइम देनी होती है। तो मैं कुछ इस तरीके से दरवाज़े को काट लिया हूँ और काटने के बाद मैं कोई इंची टेप भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ इसके लिए कि मैं अपने हाथ से ही समझो कि बारह बारह खाने को हमें बना लिया हूँ और इसी तरीके से मैं एक के बाद एक सारे को कट कर दूँगा। यहाँ पे दूसरा मैं इसी तरीके से कट किया और अभी आप देख सकते हैं ऊपर और नीचे बिल्कुल एक ही लाइन में मैं काट रहा हूँ। जाली की एक जो पत्ती होती है उसी पत्ती के अंदर मैं काट रहा हूँ। दो को काट दिया, दो बाकी था और एक और कट चुका है, अब बचा है सिर्फ एक। तो आपको क्या करना है, इंची टेप अगर यूज़ करना चाहते हैं तो करें, वरना जाली में कोई इंची टेप का काम नहीं होता, क्योंकि गाइस जाली एक ऐसी होती है कि वो एकदम से जगह पे बनी होती है, उसमें कोई जाली यूज़ करने की कोई बात नहीं होती। तो पूरी तरीके से मैं सबको कट कर लिया हूँ और अब बात बारी आती है कि दरवाजे को बनाने की, मतलब बाजू तो बन गया है, उसमें जाली फिक्स हो गई है। अभी दरवाजे को बनाने के लिए मैं पूरी तरीके से साफ़ कर लूँगा और बारह बारह गैप का, मतलब एक गैप में जितना भी होता है, आधी इंची का जितना भी बड़ा गैप होता होगा, तो बारह गैप को मैं कुछ इस तरीके से नाप लूँगा। नापने के बाद वहाँ से मैं कट कर दूँगा। तो बारह का मैं कर रहा हूँ, आप चाहें तो और भी कम कर सकते हैं और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। मेरे को रीडिंग बॉक्स लगाना है, इसकी वजह से मैं थोड़ा सा कम रख रहा हूँ। तो दो को आपको कुछ इस तरीके से इस साइड से काटना, दरवाजे के अंदर छोड़ना है, क्योंकि यही आपके कब्जे का काम करेगा। तो दो दो को हम लोग सब पहले ऊपर से और नीचे से इस साइड से काट लेंगे, जगह वहाँ पर छोड़ देंगे। दो को काटने के बाद उसी के उसी के बाद हम लोग इस साइड से काटना शुरू करेंगे, जो कि आप देख सकते हैं। हम लोग को पहले कब्जे की जगह ज़रूर से छोड़ना है, वरना आपको दिक्कत हो सकती है, आपको अलग से जीआई लगानी होगी। और मैं कोई जीआई यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि छोटा दरवाज़ा है, कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं है। अब मैं यहाँ से कट करूँगा और अभी के टाइम पे लगभग पूरा दरवाज़ा कट हो चुका है। कट होने के बाद हम लोग चलेंगे अपने यहाँ पे, पूरा कट हो चुका है, चलेंगे हम लोग अपने Separate Cage के ऊपर, चेक करेंगे कैसा आ रहा है। और यही था, मैं आपको बता रहा था, यही था कब्जा जो मैं हमने दो ऊपर और दो नीचे छोड़ा था, उसी को हम लोग बनाएंगे कब्जा और उसी को उसी में घुमा के टाइट कर देंगे। बाकी कोई मैं जीआई नहीं यूज़ कर रहा हूँ, घुमा के टाइट कर देंगे। इसमें हुक भी बनाएंगे लॉक करने वाला। तो इसे हम लोग पहले यहाँ से मोड़ेंगे। यहाँ से मोड़ना आपको थोड़ा सा बारी से मोड़ना है, बिल्कुल जगह से नहीं मोड़ना, वरना क्या होगा कि वो काफ़ी ज़्यादा जाम हो जाएगा। बिल्कुल ऊपर से मोड़ना है, ऊपर की साइड से दोनों तरफ से मैं एक एक करके मोड़ रहा हूँ अच्छी तरीके से। और गोल गोल सा मोड़ने के बाद बिल्कुल गोल सा मोड़ना है। और यहाँ से हम लोग आ चुके हैं अपने Cage के ऊपर। और Cage का साइज़ है अपना दस दस खाने का Cage का साइज़ है। और एक खाना अगर आधी इंची का होगा तो अपना पाँच इंची का दरवाज़ा है और पाँच बाई पाँच है, कोई कम ज़्यादा नहीं है। और एक एक खाना ऊपर एक नीचे और इस साइड एक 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 बचेगा और एक खाने को हम लोग छोड़ के वार्सल लगाएंगे। तो यहाँ से हम लोग इसे टाइट कर लेते हैं, अच्छी तरीके से टाइट करना है, बिल्कुल जगह से इस पर भी नहीं मोड़ना है और गोल सा मोड़ना है, बीच में जगह बचनी चाहिए, थोड़ा सा लपना चाहिए दरवाज़ा।
और जब थोड़ा सा गैप रहेगा तो दरवाज़ा जो है काफ़ी फिक्स होगा और काफ़ी स्मूथली फिक्स होगा। तो इसकी वजह से हम लोग इसे अच्छी तरीके से मोड़ेंगे, इसमें थोड़ा सा टाइम ज़रूरी से देंगे। और यहाँ से मैं थोड़ा सा वीडियो की स्पीड बढ़ा दे रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा आपका वक्त ज़ाया हो सकता था और अभी मैंने स्पीड बढ़ा दी है तो कोई दिक्कत नहीं। आपको अगर ज़रूरत होगी तो आप थोड़ा सा स्लो करके देख सकते हैं वीडियो को, लेकिन आपको इसमें थोड़ा सा अच्छे से मोड़ना है। दो दो घाट बनाया, आप चाहें तो एक भी बना सकते हैं, बट अगर आपको एक घाट पे दरवाजे को टिकाना है तो आपका दरवाज़ा इससे भी छोटा होना चाहिए, तब आप एक पे टिकाएँ, वरना दो पे टिकाएंगे तो कभी गलती से भी अगर एक टूट भी गया तो आपका जो जाली होगी वो ख़राब नहीं होगी, कोई किसी भी तरीके से ज़ाया नहीं होगी। तो अभी देखिए आप लोग स्मूथली बंद हो रहा है, इसमें जो भी हुक बनेगा तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे देखें, आप लोग चेक करें, माशाल्लाह बहुत अच्छी तरीके से दिख रहा है। और अब आपको क्या करना है, जीआई लेना है, पतली सी जीआई लेना है और आप किसी भी गोल चीज़ पे ले सकते हैं। और गोल चीज़ जो भी हो वो थोड़ा सा पतली हो, बिल्कुल सरिया ना होनी चाहिए, सरिया नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो काफ़ी मोटा होगा। इसमें आपको क्या करना है, घुमा लेना है, एक साइड थोड़ा सा कम पकड़ना है, एक साइड ज़्यादा पकड़ना है और इसको क्या करना है, आपको घुमा लेना है। घुमाने के बाद इसको हम लोग क्या करेंगे कि निकाल लेंगे। आप लोग चेक करें, बिल्कुल गोल सा है और एक ही बार घुमाना है, ज़्यादा दो बार तीन बार नहीं घुमाना, एक बार घुमाना है। और इसको क्या करना है, आपको इसमें पहले नापना है और यहाँ से हम लोग इसे घुमा लेंगे। घुमाने के बाद इसी में फिक्स करेंगे। अभी आप देखिएगा बिना झंझट का, इसमें काफ़ी ज़्यादा झंझट होता है, मतलब बहुत लोग बोलते हैं भाई ये बनता नहीं है, एकदम स्मूथली और एकदम आसानी से बनेगा। आप लोग चेक करें पहले, बहुत ही अच्छे से बनेगा। और इसे हम लोग पिलास से इसमें घुमा देंगे। घुमाने के बाद एक को घुमाने के बाद हम लोग दूसरा भी इसी तरीके से टाइट करेंगे। तो इसमें भी आपको थोड़ा सा वक्त देना है, उस उन सब चीज़ों में काफ़ी वक्त कम लगता है। यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा दिख रहा था तो यहाँ से हम लोग काट लेंगे। एंड गाइस काटने के बाद पूरी तरीके से हम लोग इसमें भी उसी तरीके से घुमा लेंगे। हमें बनाने में थोड़ा सा वक्त लग रहा है इसलिए क्योंकि हमारे पास कोई नोक प्लास यूज़ नहीं किया हमने। और अगर आप टाइम कम देना चाहते हैं तो आपको नोक पिलास यूज़ करना चाहिए। नोक पिलास से कोई दिक्कत नहीं होती, वो जल्दी से फिक्स हो जाता है, पतला सा होता है तो जाली के अंदर चला जाता है। और यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा पार्ट बच रहा था तो इसे भी हम लोग कट कर लेंगे। एंड गाइस कट करने के बाद पूरी तरीके से ये सही हो जाएगा। और अभी अगर थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा दिख रहा है तो उसका भी इलाज है, अभी उसको भी हम लोग सही कर देंगे, उससे कोई दिक्कत नहीं। और अभी आप लोग चेक करें, थोड़ा सा इसी में डायरेक्टली आएगा और ऊपर से आप लोग को कोई चीज़ लगाना है। जी हाँ, ये थोड़ा सा अभी दिख रहा था एक्स्ट्रा पार्ट तो इसे हम लोगों ने सही किया और अभी हम लोगों का पूरी तरीके से बन के हो चुका है रेडी। ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ से दो मिनट के अंदर एक Cage का दरवाज़ा बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती। और अगर आपके पास नोक पिलास हो तो, तो और भी ज़्यादा अच्छे से बनता। और इसी तरीके से एक के बाद एक पूरी तरीके से हमने सारे Cage के अंदर इसी तरीके से अप्लाई कर दिया है। अगली वीडियो अपने पूरी अवेरी के ऊपर आने वाली है, पिछली वीडियो में आपने देखा होगा। तो अवेरी में अभी के टाइम पे बहुत कुछ चेंजेस हुआ है। तो उम्मीद करूंगा गाइस ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कर देना एंड गाइस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें।